साथियों, देव भूमी के प्रती असीम सद्धा रखते हुए, यहां की असीम संभावना उपर विश्वास करते हुए, आज उत्राघंड की सरकार यहां विकास के महा यग्य से जुड़ी है, पुरी ताकत से जुड़ी है, चार धाम सडक परी योजना पर तेज़ी से काम हो रहा है, चारो धाम हाइवे से जुड़ रहे हैं, बविश्य में यहां केजार नाजी तक सरद्धालू के वल कार के जरी आ सके, इससे जुड़ी प्रक्रिया भी सुरू हो गई है, यहां पांस में हो पवित्र हैमकुन साब जी है, हैमकुन साब जी के दर्शन आसान हो इसके लिए, वहां भी रॉप्वे बनाने की दिशा में काम तैयारिया चल रही है, इसके अलाबा रिशिकेश और कन प्रया को रेल से भी जोड़ने का प्रयास हो रहा है, अभी मुक्हिमंती ची कहते थे, पाड़ के लोगों को तो रेल देखना भी दुश्कर होता है, अब रेल पहुंच रही है, डिल्ली देहरादुन हाइवे ये बनने के बाद, देहरादुन देखे डिल्ली आने वालों के लिए समय और कम हो जाने वाला है, इस सब कामों को, उत्राखन को, उत्राखन के परियटन को, बहुत बड़ा लाब मिलने बाला है, और मेरे शब्द उत्राखन के लोग लिख करके रखे, जिस तेज गति से इंफ्रास्रक्टर बन रहा है, पिछले सो साल में जितने यात्री आये हैं न, आने वाले दस साल में उससे भी ज़्यादा आने वाले हैं, आप कल्प ना कर सकते हैं, यहां की अर्थ बबस्था को कितनी बड़ी ताकत मिलने वाली हैं, इकीस भी सताथी का ये तीसरा दसक, ये उत्त्राखन का दसक है, मेरे शब्द लिख के रखिये, मैं पवित्र धर्ती पर से बोल रहा हूँ, हाल के दिनों में, हमने सभी ने देखा है, कि किस किस तरह, चार धाम याता आने वाले सरद्धालों की संख्या, लगातार रेकॉर्ड तोड रही हैं, और कोरान न, ये कोविड न होता, तो न जानें, ये संख्या कहां से कहां पहुँच गई होती, उत्राखंड में, मुझे ये भी बहुत खुशी हो रही है, खास करी मेरी माताएं बहने, और पहड में तो, माताओं बहनों की ताकत का एक अलग ही सामर्थ होता है, जिस प्रकार से, उत्राखंड के छोटे-छोटे स्थानों पर, प्रकृति की गोध में, होमस्टे का नेटवर्ग बन रहा है, सेंकडो होमस्टे बन रहे हैं, माताएं बहने, और लोग भी जयात्री आते हैं, बेबी होमस्टे को पसंद करने लगे हैं, रोजगार भी मिलने वाला है, स्वाभिमान से जीने का आउसर भी मिलने वाला है, यहां की सरकार, जिस तरह विकास के कारियों में जुटी है, इसका और एक लाग हुआ है, यहां गौना तो हमेशा दुनते थे, पहाड का पानी और पहाड की जवानी, कभी पहाड के काम आती नहीं, मैंने इस बात को बदला है, अब पानी भी पहाड को काम आएगा, जवानी भी पहाड को काम आएगी, पलायन रुकना है, एक के बाद एक जो निर्णे हो रहे हैं, पलायन रुकना है, मान के चलिए सात्यों, मेरे नवजवान दोस्तों ये दसक आपका है उत्तरा खंड का है उजवल भविश्य का है